इस, इस, इस दुनिया के अंदर हमारी जो जिम्मेदारी है ना, वो सिर्फ ये है कि हम इस यूनिवर्स की बहुत अच्छे से केयर करें। ये जो यूनिवर्स है हमारा, है ना, ये जो हमारा सेल्फ है, इसको हम बहुत अच्छे से केयर करें, इसको हम बहुत बेहतरीन तरीके से समझें। जितना हम इसको समझेंगे उतना ही हम अपने सेंस ऑफ सेल्फ से फ्री होंगे, और जितना हम अपने सेंस ऑफ सेल्फ से फ्री होंगे उतना हम सबके लिए अवेलेबल हो पाएंगे। लेकिन अगर हम इस यूनिवर्स को नहीं समझेंगे, इस यूनिवर्स को अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, अपने सेंस ऑफ सेल्फ को समझेंगे नहीं, तो हम अपने सेंस ऑफ सेल्फ से फ्री भी नहीं हो पाएंगे। फ्री नहीं हो पाएंगे तो हम दूसरों के लिए अवेलेबल नहीं हो पाएंगे। सो सबसे बड़ी जो हमारी जिम्मेदारी है, सबसे बड़ी जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, इस सेंस ऑफ सेल्फ को समझना, इसके प्रति अंडरस्टैंडिंग पैदा करना, इसकी गहरी समझ पैदा करना, ताकि हम इस पूरे अस्तित्व के साथ में हो पाए। क्योंकि इस पूरे अस्तित्व का एक छोटा सा प्रारूप हम हैं। इस छोटे से प्रारूप को समझ लो, ये पूरा अस्तित्व समझ में आ जाएगा। पानी की एक बूंद की स्टडी बहुत अच्छे से कर लो, सागर का नेचर समझ में आ जाएगा। तो इसकी स्टडी आप कर सकते हैं, आप दूसरों की स्टडी नहीं कर सकते। दूसरे अपनी अपनी स्टडी खुद करेंगे, हमारी तो प्रयोगशाला ये है। इसको हम समझ लें, इस छोटी सी बूंद को समझ लें, तो इस पूरे अस्तित्व का नेचर हमें समझ में आ जाएगा, इस परमात्मा का नेचर समझ में आ जाएगा, प्रकृति का नेचर समझ में आ जाएगा, इस अस्तित्व का नेचर समझ में आ जाएगा, इस ब्रह्मांड का, इस यूनिवर्स का नेचर समझ में आ जाएगा। बस इसको हम समझ लें अच्छे से, और जो इसको अच्छे से समझ लेता है वो सब समझ लेता है। एके साधे सब सदे, फिर ये बात आ जाती है। और जो इसको साध नहीं पाता, जो इसको समझ नहीं पाता, उसके लिए सब लोग समझ से परे हो जाते हैं। फिर उसके जीवन में स्ट्रगल चालू हो जाती है कि ये ऐसा क्यों है और वो वैसा क्यों है, इसने ऐसा क्यों किया और इसने वैसा क्यों किया, इसको ये नहीं करना चाहिए था और इसको वो नहीं करना चाहिए। लेकिन जो इसको समझ जाता है वो फिर किसी से कुछ नहीं करता, वो बस अपने रास्ते पे आगे बढ़ता है। उसको पता है कि उसको क्या करना है, क्योंकि वो इसको समझ गया।